गैस मुझे पता है कि आप सभी को रॉम कॉम इची टैप एनिमे काफी जादा पसंद है और इसलिए मैं एक नए एनिमे को लिखाया हूँ जिसका नाम है टाइंग दी नौट वित अन आमा गामी सिस्टर तो जलो हम वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो के शुरू में हमें हमारे मैं करेक्टर को दिखाया जाता है जो कि मनी मन सोच रहा था कि शादी एक काफी प्योर कनेक्शन है काफी सारे कनेक्शन है जैसे के को वर्कर फ्रेंड लेकिन मैरेज सबसे अलग है और फिर हमें दिखा जाता है कि वह सब मनी मन सोच रहा थ लेकिन असर में वो अपने लगज वगज पैक करके करीत हो जाता है और फिर फाइनल अपने डिस्टनेशन पहुँच जाता है जो कि था एक श्राइन आमागामी श्राइन और फिर वो आमागामी श्राइन के ऊपर चढ़ने लगता है और था भी कुछ लड़कियां उसको स्वास नहीं है, उपर से मैं भगवान मैं तो मानता भी नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैं श्राइन बाया हूँ, शायद ये जगा मेरे लिए उतना सही नहीं है, और फिर वह श्राइन का जो अक्मोडेशन था, वहाँ पर जाता है, और गेट खुल के कहता है कि हाई, मैं हूँ कामे हाते, और मैं आज से यहाँ पर मूव इन करने वाला हूँ, लेकिन वहाँ से कोई भी रेस्पॉंस नहीं आता है, और ये देखके ही, जो हमारा मेन कैरेटर कामी हाते है, वो आगे बढ़ता है, और उसे कुछ भी नहीं दिखता, वो मन्नी मन सूचता है, कि शायद यहा को खोलता है नहीं है, और अपने जान को बचा लेता है, लेकिन, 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 तभी उन में से एक लड़की को कुछ चाहिए था, और वो एकदम से गेट को खोल देती है, और फिर जो कामी हाते था, वो अपने सामने तीन लड़की को देखता है, तीन यंग लड़की को फिर सब बहार आती है और इस बार वो लोग एकदम proper dress up होगा आती है और वो काफी जादा चिलाने लगता है कामी हाते को उपर और कामी हाते भी बिचारे कहता है कि मैंने कुछ नहीं क्या मेरा कोई गलती नहीं था लेकिन वो लड़किया काफी जा चिलाती है और कामी हाते को समझ में आ चुका था कि वो पिला गया है क्योंकि ये जो तीन लड़की थी ये और कोई नहीं बलकी shine madden थी और फिर कामी हाते उन तीनों लड़कियों के सामने जाके बैठता है और वो अपना आपको introduce करता है कि मेरा नाम है उर्यो कामी हाते और मैं एक high school student हूँ और अब से मैं यही पे रहने वाला हूँ और ये सुनके जो तीन बहनते हो लोग तो काफी ज़्यादा शौक हो जाता है और तभी उन में से एक बहन एक तुम से चिलने लिए दोर कहती कि तुम यहाँ पे ऐसे नहीं रह सकते तुम एक pervert हो तुम काफी गंदे इंसान हो तुम एक holy shrine madden का bear skin देखा है तुम यह कैसे कर सकते हो और इस तरह जो कामे हाते हो कहते हो कहते है कि माफ कर दो माफ कर दो सब चीजा गलती से हो चुका था लेकिन तभी जो कामे हाते था वो पूस्ता है कि बड़त वो जो प्रीष्ट है वो कब आने वाले है और फिर उन में से एक लड़की कहती है कि वो तो कल ही आने वाले है और इस लड़की का नाम था यह amagami और यह elder daughter थी और elder sister थी इन तीनों बहनों में से और फिर वो बताती है कि तुम मुझे अपने दीदी के हिसाब से देख सकते हो क्योंकि मैं अभी एक college student हूँ और वैसे भी मैं तुम्हें एक भाय जैसा ही guide करने वाला हूँ और यह सुनने के बाद ही वहाँ पर और एक बहन भी कहती है कि मैं हूँ सबसे youngest तो मुझे आपसे बहुत ज़्यादा प्यार चाहिए और इस लड़की का नाम था आसा ही amagami जो की youngest daughter और youngest sister थी इन तीनों में से और फिर वो दोनों ही एकदम से कामी हाथे के आसपास आकर बैट जाते हैं दोनों ही कामी हाथे को काफी ज़्यादा पसंद कर रहे थे और उसको अभी से ही एक family member के हिसाब से treat करना चालू कर दिया था लेकिन तभी जो बीच वाली लड़की थी वो कहती है कि मैं नहीं सूचती कि तुम हमारे family का कोई part हो और वो अभी भी काफी ज़्यादा गुसा थी और उसका नाम था यूना आमagami जो की कामे हाथे के ही age की थी और ये सुनके हमारे यूरी भाई कहता है कि मुझे भी कोई फरक नहीं पड़ता और वैसे भी मुझे family member नहीं बनना आर्ट बोर्ट के पीसे ते वो सब स्कूपर गिरने वाला था जो देखके यूरी एकतम उसको बचाने के लिए जाता है लेकिन तब ही एक जोरदार सा आवाज होता है और ये सुनके ही यूना एकदम भाग भाग के आती है उसके रूम पे और जैसी वो केट खोलती है वो देखती है कि उसकी बड़ी बेहन यूरी के सर के उपर लेटी हुई है और ये देखके यूना और ज़दा गुस्सा हो जाती है और चिलाने लगती है और फिशन काफी रदा अनकमपटबल महसुस कर रहा था और फिर असाही एकदम से उर्यू का जो बैग था उहाँ पे चला जाता है और कहता है कि अगर तुम्हारे पास वो सब वाले मैगजिन्स तो होंगे ही और फिर वो उसका कच्छा पैंड सा फेकने लगता है और तभी उर्यू उ और सथा चिलाने लगती है और इस बार वो उर्यू को पेल भी देती है उर्यू फिर से पराय करने बैठता है लेकिन उसका मन नहीं लग रहा था और इसलिए वो फेश वस करने के लिए बाहर जाता है लेकिन वो नोटिस करता है कि एक रूम सभी भी लाइट आ रहा है और फ और वो अपने उपर यूर्यू को देखके काफी ज़ादा चिलाने लगती है और वो बहुत साथ डरने भी लगती है और ये अवास सुनके जो बागी के दो बहन ये और असाही दोनों ही उस रूम में आ जाती है और वो लोग देखते है कि यूना के उपर इस बार उर्यू ह और ये देखके वो दोनों फिर सब गेट को लगा देख ये ये वन्दा हम तीनों के साथ कर लिया और फिर वो चारों फिर से एक साथ बैठते हैं और वो यूना से पूस देखिए इतना रात कव तुम क्या कर रहे थे और फिर हमने दिखा जाता है कि यूना असल में और ही यू बना रहे हो, यह सब लगी चार्म्स, तुम्हें तो यह इन सब करके कोई पैसा भी नहीं मिलने वाला है, लेकिन तभी जो यू ना थी, वो कहती है कि ऐसी भात नहीं है, यह सब मैं इसलिए बनाती हूँ, ताकि यहां पर जितने भी भगत आते हैं, वो लोग को मैं है, और फिर वो तीनों बहन बोलते हैं, कि यह असल में उनका मॉम ने उनको गिफ्ट किया था जाने से पहले, और जाने से मतलब इस दुनिया से जाने से पहले, और यू ना बताती है, कि भले ही वो यहां पर नहीं है, लेकिन इस स्ट्रिंग के मदद से, हम उनके फीलिंग का medical college में admission लेना है और ये सुनके तीनों बहनी काफ़ दर शौक हो जाते है बट कहते कि तुम एक दम perfect जगाये हो क्योंकि इस shrine में एक ऐसा god भी है जो कि exam में सब को pass करा देते है तो तुम्हें चिंदा करनी कोई ज़रुवत नहीं है और ये साल का वो समय है जहाँ पर miracle भी होता है एक magical star shower और legends के मानो तो इस टाइम पर तुम जो भी wish करते हो वो सब कुछ सच हो जाता है और ये सुनके उरियू कहता है कि तुम पागल पागल हो क्या और फिर वो इस star shower के पीचे का जो scientific logic है वो समझाने लगता है और ये सुनके यूना इतना जादा गुसा हो जाती है कि वो कहते है कि मैं तुम को कर्स दे के ही मानोगी तुम बिल्कुल गंदे बंदे हो मैं तुमें कर्स दूँगी ही और फिर हमें अगले दिन का scene दिखा जाता है जहाँ पर shrine में काफी सारे लोग pray करने आया थे लेकिन उसी तरफ जो यूरू था वो कहता है कि मुझे ये पूजा पार्ट वाले चीजों से बिल्कुल भी भरोसा नहीं है मेरे ख्याल से ये सब कोई sense नहीं बनाता और मैं एक priest का life तो imagine भी नहीं कर सकता हूँ लेकिन तभी हमें दिखा जाता है कि जो यूना थी वो एक foreign बच्ची को English में कुछ बताने ही कुशिश करती है लेकिन उस बच्ची को कुछ समझ में नहीं आता और तभी वहां पर यूरू आता है और वो English में उस बच्ची से कहता है कि तुम इस चीज को ले सकते हो ये गिफ्ट है और फिर वो बच्ची भी समझ जाती हो और वहां से चली जाती है और फिर यूरू कहता है कि क्यों तो में काफी सारे foreign tourists भी आते हैं तो अगर तुमें एक अच्छा सा shrine maiden बनना है तो तुमें English भी ढंक से सीखना होगा और ये सुनने के बाद जो यूना थी वो भी पहली बार कहती कि तुम सही बोल रहे हो बर तभी एक बहुत जोरदार हवा का जोका आता है और पेर के उपर एक चीरिया बैटा था जो कि एकदम ओर के आता है और वो यूना के हेर में जो string था उसको लेके ओर जाती है और जैसी ही वो पक्षी वो string को लेके ओर जाता है यूना याद करती है कि कैसे उसके मॉम ने उसको ये string गिफ्ट किया था और वो string उसके लिए एक ट्रेजर से कम नहीं था उसके बाद शेप्ट वतर हमें साम का शीन दिखा जाता है जहाँ पे तीनों बहन नहीं पूरा वापस मिल जाएगा लेकिन तभी वहाँ पे एक दम से यूरू आता है कि क्या तुम लोग पागल हो ये सब रियल लाइफ में ऐसे वोक नहीं करता भगवान तुम है जो तुम विश करते हो वो नहीं दिलाएंगे तुम है खुद को काम करना होगा इन सब चीजों पे और य जाते जाते कहती है कि तुम यहाँ पे जाते दिन तो नहीं आये हो लेकिन मुझे पता है कि तुम यहाँ पे बिलॉंग नहीं करते और फिर शेंग शिफ्ट होता है और हमें उर्यो को दिखा जाता है जो कि अपने मन ही मन सोचा था कि अगर इतना जल्दी हमारे बीच में इ अस्पिटलाइज थी और फिर असाही पूस्तिए की grandfather ने तुम्हें ये के बारे में क्या बताया था और फिर वो बताने लगती है की ये के बारे में बताया था कि वो बहुत ही बच्पन में अपने एक मात्र में मर्जू कि उसकी मौम थी उसको खो दिया था और उसके बाद वो अपना बाकी का लाइफ एक और्फनेज में बिताया है और ये सुनने के बाद असा ही कहती है कि अब मुझे समझ माया ओर यो ऐसा बिहेव क्यों कर रहा था उसने भी सायथ काफी बार भगवान से प्रे किया था भगवान से काफी wishes मांगा था अपने मौम के लिए लेकिन कुछ काम नहीं किया सिरे वो अभी ऐसा बिहेव कर रहा है बट हमें चीनता करनी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि जैसा वो है वैसा ही यूना भी है क्योंकि दोनों ही बाहर से काफी जाता strong है लेकिन अपने emotions को छुपाते है और अंदर से वो दोनों ही काफी जाता soft है और ये सब चीजे यूना उसके gate के बाहर से सुन रही थी और फिर वो वहाँ से चल जाती है और उसके बाद शेन shift होता है और हमें उरियो को दिखा जाता है जो कि रात को ही वो shrine का असपास जितना भी घोसला है उन सब को check किये जा रहा था ताकि उसे यूना का जो hair string था वो मिल जाए लेकिन unfortunately उसको कुछ नहीं मिलता और फिर ultimately वो भी shrine के सामने जाता है और वो भी prayer करने लगता है यूना को वो चीज वापस मिल जाए जो कि वो इतना जादा treasure करती है और फिर यूना यूरू के पास जाके ही prayer करने लगती है जो देखे यूरू एक्तम shocked हो जाता है और तब यूना कहती है कि ऐसे अपना wish जोर से बोलने से काफी अच्छा होता है भगवान तुमारे wish को जरूर से fulfill करेंगे और फिर वूरू यू भी अपने गंदे behavior के लिए उससे माफी मांगती है और फिर हमें दिखा जाए था कि यूना वापस जा रही थी कि तब ही ये और आसा ही भी वहाँ पे आ जाती है और फिर वो दोनो यूना और वूरू को दोनों को ही एक साथ दे के काफी जादा खुश होते है और फिर चारों मिलके फिर से अपने डॉम के तरफ वापस चलने लगते है लेकिन तब ही जो वूरू था वो कहता है कि लेकिन हमें तो string मिला ही नहीं लेकिन तबी यूना कहती है कि हमने प्रे तो कर लिया है अगर मिलना रहा तो एक मिरकल होगा और हमें मिल ही जाएगा और ये कहते ही अचनक से फिर से एक काफी तेज हवा का जोका आता है और इसी के साथ काफी सारे चेहरी ब्लुजम्स हवा में ओरने लगे थे और फिर हमें दिखा जाता है वही Magical Star Shower आसमान से काफी सारे तारा तूट के नीचे गिर रहे थे और ये सीन देखे सब लोग काफी ज़्यादा खुश हो गए थे सब को लग रहा था कि यही वो Miracle है लेकिन अभी भी जो URIU था वो कहते है कि मुझे अभी भी ये Miracle तो नहीं लग रहा है लेकिन तभी जो URIU थी वो गया देखी तुम अपने सामने देखो और जो दृश्य तुम देखोगे क्या वो Miracle से कोई कम है और फिर यूरो अपने सामने देखता है और उसे वो तीनों बहन दिखते है और पीछे वो Cherry Blosom और Falling Stars दिखते है और उसके बाद वो खुद भी थोड़ा बहुत रिलास करता है कि शायद यही यही वो Miracle है और उसके बाद वो आगे बढ़ते है लेकिन तभी हमें एक घोसला दिखा जाता है जहांपे यूना का वही String रखा हुआ था और तभी हमें किसी का पैर दिखाया जाता है और अचानक से वो जो String था वो एकदम से उड़के आता है और वो यूना के सर को पराके गरता है और इसी के साथ जो Miracle था शायद वो सच हो जाता है और उसके बाद शीन शिफ्ट होता है किसी एक के साथ शादी करना होगा और इस श्राइन का पूरा दाइत वो उसको लेना होगा और ये सुनके सब का दिमाग बढ़ जाता है तो गाईज मिलते अगले अपिसोड में यहां तक देख लिया तो कमेंट कर दो लाइक कर दो और अगले अपिसोड का दिमांड कमेंट सेक्शन में लिग दो भाई तो वीडियो को शेर बेर कर देना मिलते अगले अपिसोड में तर देन बाई बाई श्टे सेफ